Hello good morning everyone. Chapter three हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे चैप्टर फोर। चैप्टर फोर में हमारा प्रैक्टिकल ज्योमेट्री। प्रैक्टिकल ज्योमेट्री मतलब क्या करना है आपको यहाँ पे? कंस्ट्रक्शन करना है। क्या कंस्ट्रक्शन पढ़ना है आपको? और यहाँ पे मेनली ये पूरे चैप्टर में आपको कि, किसका कंस्ट्रक्शन करना है? क्वाड्रिलेटरल का। किस चीज़ का? क्वाड्रिलेटरल का कंस्ट्रक्शन करना है यहाँ पे आपको। ठीक है, तो जब चैप्टर थ्री में अभी हम लोगों ने क्वाड्रिलेटरल के बारे में ही पढ़ा था। ठीक है, तो जितने भी क्वाड्रिलेटरल थे जैसे पैरेललोग्राम, काइट, ट्रेपेजियम और पैरेललोग्राम्स के कुछ टाइप थे जैसे रोम्बस, रेक्टेंगल, स्क्वायर, इन इन सभी चीज़ों के बारे में पढ़ा था और इनका जो भी बेसिक था वो सारा चीज़ हम लोगों ने सीख लिया था। अगर ये बेसिक आपको अच्छे से याद है तो ये कंस्ट्रक्शन भी आप इजीली बना सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग exercise five sorry four point one question number one. Question number one में यहाँ पे आपको कंस्ट्रक्ट करना है क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी। ठीक है, तो जो जो मैं बोलते जाऊंगा और जहाँ जहाँ मैं इंडिकेट करूँगा केवल वहीं पे ध्यान दीजिएगा शुरू में। ठीक है, सॉल्यूशन बना हुआ है तो ऐसा नहीं कि केवल सॉल्यूशन को देख रहे हैं, तो जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ और जैसे जैसे मैं ड्रॉ करते जाऊँगा वैसे समझते जाइएगा। ठीक है, आप लोग को भी वैसे ही करना है। तो ये क्वेश्चन है आपका कि आपको एक क्वाड्रिलेटरल जिसका नाम है ए बी सी डी उसको कंस्ट्रक्ट करना है। इसमें क्या क्या वैल्यू दिए हुए हैं, देखिए ए बी का वैल्यू दिया हुआ है A B four point five, B C five point five, C D four centimetre, A D six centimetre and A C seven centimetre. ठीक है, तो देखिए इसका फाइनल कंस्ट्रक्शन करने से पहले हम लोग क्या करेंगे, एक रफ डायग्राम बनाएंगे। रफ डायग्राम बनाने के बाद आपको आइडिया लग जाएगा कि उसको हम सॉल्व कैसे करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ए बी सी डी के बारे में बोला गया था, क्वाड्रिलेटरल है और शुरुआत कहाँ से करना है आपको, ए बी से करना है। तो देखिए सबसे पहले मैंने क्या किया, एक क्वाड्रिलेटरल बना दिया। जैसे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ वैसे स्टेप्स को समझिए, वैसे ही आपको भी करना है। सबसे पहले क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ कर लीजिए ए बी सी डी इस तरीके का। ठीक है, ये हो गया quadrilateral A B C D. Starting sequence ध्यान रखिएगा, सीक्वेंस टूटना नहीं चाहिए। ए बी सी डी आप कहीं से भी स्टार्ट करिए, आपका सीक्वेंस एक साइड ही होना चाहिए। ठीक है ना, तो देखिए सबसे पहले मैंने क्या किया, क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ कर लिया और इसमें जो जो डाटा गिवन है उसको आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिए। जैसे ए बी का वैल्यू है four point five, B C का वैल्यू है five point five, C D का वैल्यू है फोर, डी ए डी का वैल्यू है सिक्स और ए सी, ए से सी ये जो डायगोनल है उसका वैल्यू कितना दिया है सेवन सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसको आपको ड्रॉ करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जब भी हम क्वाड्रिलेटरल या ट्रायंगल ये सब का कंस्ट्रक्शन करते हैं तो सबसे पहले बेस ड्रॉ करना चाहिए। ठीक है, क्या करना चाहिए, बेस मतलब सबसे नीचे वाला पार्ट। ठीक है, तो शुरुआत हम लोग करेंगे यहाँ पे ए बी से। तो सबसे पहले मैंने क्या किया यहाँ पे, सबसे पहले क्या करेंगे, एक, एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे ए बी, जिसका लेंथ कितना होगा फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। पहला काम आपका ये हो गया।
उसके बाद देखिए क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ करने का मतलब ये है कि आपको चार पॉइंट मिलने चाहिए, फोर पॉइंट्स आपको लोकेट करने हैं, A B C and D. Four point locate हो गए तो उसको मिला देना है केवल, बस यही काम है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट में आपको ए और बी मिल चुका है, दो पॉइंट, दो पॉइंट आपको और लाना है, point C and point D, ठीक है। तो आपके ऊपर देखिए पॉइंट सी और पॉइंट डी है, ठीक है। तो इन, इनमें से पॉइंट सी को बनाना आसान है पहले कि पॉइंट डी को बनाना आसान है, ठीक है। तो देखिए ऐसा पॉइंट जहाँ पे आपको दो रास्ते दिखें, दो रास्ते दिखने का मतलब देखिए ए से चलिए तो ये आपको मिल गया, ठीक है, और ए से डायरेक्टली जाइए तो यहाँ पे, तो ऐसे पॉइंट को पहले लोकेट करिए जहाँ पे दो रास्ते जाते हों, जहाँ पे दो पॉइंट मिलते हों, ठीक है ना। एक ही पॉइंट से निकला हुआ जो लाइन सेगमेंट है वो जा करके वहाँ पे मिल जाए। देखिए डी वाले में देखिए तो डी से क्या होगा, आपको डायरेक्टली ऐसे मिल रहा है, ठीक है, इधर से आसपास से कोई है नहीं, तो यहाँ पे ये वाले पॉइंट को लोकेट करना थोड़ा सा मुश्किल है, इसलिए आपको क्या करना है, पॉइंट सी को लोकेट करना पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया, ए बी ड्रॉ किया 4.5, उसके बाद क्या करेंगे, अब आगे करना है आर्क ड्रॉ करना है केवल। देखिए बी से सी का डिस्टेंस कितना है 5.5, तो यहाँ पे आप राउंडर को रखिए बी पॉइंट पे, बी पॉइंट पे राउंडर को रख के 4.5 सेंटीमीटर का एक आर्क काटिए इस तरीके का, ठीक है। तो ये बन गया, सॉरी 5.5 का एक आर्क काटिए जो कि बी से सी तक जाता हो, ठीक है, ये आर्क हो गया। उसके बाद क्या करिए, ए से सी का डिस्टेंस कितना है 7 सेंटीमीटर, तो ए पे राउंडर को रख करके 7 सेंटीमीटर का एक आर्क काटिए जो पुराने वाले आर्क को काट रहा है, ठीक है। जहाँ पे ये काटेगा ये पॉइंट आपका कहलाएगा सी। कौन सा पॉइंट कहलाएगा, सी। अब क्या करिए, ए से सी को मिला दीजिए और बी से सी को मिला दीजिए, मतलब आपके वन टू और थ्री, थ्री पॉइंट्स मिल गए हैं। अब चौथा पॉइंट बच गया है आपका डी, तो डी से डिस्टेंस देखिए, डी किसके पास में है, ए के पास है और सी के पास में है। तो देखिए ए से डी का डिस्टेंस कितना दिया हुआ है, अगर ध्यान से देखिएगा तो ए से डी का डिस्टेंस है सिक्स, तो हम क्या करेंगे, ए पे राउंडर को रख के सिक्स सेंटीमीटर का एक आर्क काटेंगे ऐसा, ए पे राउंडर को रख के सिक्स सेंटीमीटर का एक आर्क काटेंगे। अब देखिए सी से डी का डिस्टेंस कितना दिया है फोर, तो सी पे राउंडर को रख के फोर सेंटीमीटर का एक आर्क काटेंगे, तो जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा वो कहलाएगा आपका पॉइंट डी। अब क्या करना है, लास्ट में आपको डी को मिला देना है सी से और डी को मिला देना है ए से, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको कंस्ट्रक्शन को बनाना है, ठीक है। सबसे पहले आप बेस ड्रॉ करिए, ए और बी मिल चुका, दो पॉइंट आपको मिल गया, दो पॉइंट और चाहिए, तो ऐसे पॉइंट पे जाइए जहां आपको ड्रॉ करना आसान है, मतलब दो पॉइंट्स आपस में मिलते हों, तो बी से सी और ए से सी, इसलिए हम लोगों ने सी पॉइंट को पहले ड्रॉ किया, सी मिल गया, तो लास्ट पॉइंट था डी, तो सी से डी का डिस्टेंस दे करके आर काट दीजिए और ए से डी का डिस्टेंस दे करके आर काट दीजिए, जहाँ कटेगा वही आपको पॉइंट डी होगा, सभी पॉइंट्स को मिला दीजिए, बन गया आपका क्वाड्रिलेटरल, ठीक है।
चलिए अब आगे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में भी क्वाड्रिलेटरल ही ड्रॉ करना है, सारे वैल्यूज़ दिए हुए हैं, सेम इसी तरीके से एक रफ डायग्राम बनाइए, रफ डायग्राम बनाने के बाद सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। थर्ड क्या है हमारा? पैरेललोग्राम, ठीक है। तो पैरेललोग्राम ड्रॉ करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए पैरेललोग्राम का बेसिक प्रॉपर्टी। तो पैरेललोग्राम का बेसिक प्रॉपर्टी ये होता है कि पैरेललोग्राम के अपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं। क्या होते हैं? इक्वल, ठीक है ना, अपोजिट साइड इक्वल होते हैं, ये याद रखना है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए इतना सारा वैल्यू दिया था, ठीक है, टोटल फाइव वैल्यूज़ दिए हुए थे, और यहाँ पे देखिए पैरेललोग्राम में मात्र थ्री वैल्यू दिया है। तो थ्री वैल्यू दिया है इसका मतलब ये नहीं कि अधूरा है ये, आपको बेसिक प्रॉपर्टी अगर उसका पता है आपको पैरेललोग्राम का तो आप इजीली निकाल सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एक रफ डायग्राम बनाते हैं। तो पैरेललोग्राम का नाम रखा गया है मोर, एम ओ आर ई, और वैल्यू कहाँ से दिया है? ओ आर से, ठीक है, ओ आर दिया है, आर ई दिया है और ई ओ दिया है। तो शुरुआत हम लोग करेंगे ओ आर से, ठीक है। एम ओ का वैल्यू दिया नहीं है तो शुरुआत ओ आर से ही करेंगे। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, ओ आर ड्रॉ कर लिया, और उसके बाद आर ई दिया हुआ था कितना, फोर पॉइंट फाइव, तो आर ई बना दिया फोर पॉइंट फाइव। उसके बाद ओ ई से ओ दिया है सेवन पॉइंट फाइव, मिला दिया। अब ये देखिए इसको मैंने ऐसे बना दिया, ये बन गया हमारा एम ओ आर ई, ये बन गया पैरेललोग्राम। अब पैरेललोग्राम ये होता है कि अपोजिट साइड क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। जैसे ओ आर का वैल्यू सिक्स है तो मान के चलिए एम ई का भी वैल्यू कितना होगा, सिक्स सेंटीमीटर होगा। वैसे ही आर से ई का वैल्यू फोर पॉइंट फाइव है तो एम से ओ का भी वैल्यू कितना होगा, फोर पॉइंट फाइव होगा, ठीक है। ये बेसिक प्रॉपर्टी है जो सबको पता होना चाहिए, ये पता रहेगा तभी आगे बनेगा, नहीं पता रहेगा तो बनेगा ही नहीं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कंप्लीट। अब इस तरीके से आप रफ डायग्राम बना लेंगे, सेम उसी चीज़ को आपको क्या करना है, फिर से अच्छे से बनाना है, ठीक है। तो देखिए पहला स्टेप होगा हमारा वही, बेस को बनाएंगे ओ आर सिक्स सेंटीमीटर। अब देखिए यहाँ पे ई और एम है, तो कौन सा पॉइंट को बनाएंगे हम लोग, पहले ई को बनाएंगे। ई कैसे बनाएंगे हम लोग, आर से ई का डिस्टेंस है फोर पॉइंट फाइव का एक आर काटेंगे, ओ से ई का डिस्टेंस है सेवन पॉइंट फाइव, are काट दिए, पॉइंट ई मिल गया, पॉइंट ई को मिला दीजिए ओ से और आर से मिल गया। उसके बाद देखिए पॉइंट एम को और ड्रॉ करना है आपको, ठीक है। तो ये फोर पॉइंट फाइव, यहाँ भी फोर पॉइंट फाइव और यहाँ पे सिक्स, तो ओ से एम का डिस्टेंस फोर पॉइंट फाइव, तो आर काटना है आपको। वैसे ही ई से एम का डिस्टेंस सिक्स, यहाँ पे भी आर काटना है। पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा आपका एम, एम को मिला दीजिए ओ से और एम को मिला दीजिए ई से, बन गया आपका, ये बन गया आपका पैरेललोग्राम, जिसमें अपोजिट साइड क्या है, इक्वल होते हैं, six six, four point five, four point five, ठीक है। तो ये क्वेश्चन के हिसाब से देखिएगा, ठीक है ना। अब देखिए, अब इसी में एक्सरसाइज फोर पॉइंट वन का ही क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, ठीक है ना, बुक में देख लीजिए सभी कोई, वन का फोर, वहाँ पे रोम्बस ड्रॉ करना है, ठीक है। तो रोम्बस का आपको बेसिक प्रॉपर्टी पता होना चाहिए। तो रोम्बस का बेसिक प्रॉपर्टी क्या होता है कि रोम्बस में सभी साइड्स इक्वल होते हैं। क्या होते हैं, सभी साइड्स इक्वल होते हैं। मैं यहीं पे थोड़ा सा बता दे रहा हूँ आपको, रोम्बस बनाना है जिसका नाम क्या है, best, B E S T. ये मैं फोर्थ वाले को थोड़ा सा ऐसे रफली ड्रॉ करके बता रहा हूँ। तो एक रोम्बस बनाना है जिसमें सभी साइड इक्वल है, बी ई एस टी, और वैल्यू क्या क्या दिया है, बी ई का वैल्यू 4.5 है। अगर एक वैल्यू दे दिया मतलब समझ जाइए सब वैल्यू 4.5, 4.5, 4.5 ही होंगे। एक और वैल्यू दिया है ई से टी, तो देखिए ई से टी इधर साइड दे दिया है, ये दे दिया सिक्स सेंटीमीटर। तो वैसे ही करिए, अगर आपको सॉल्व करना है तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप बी ई ड्रॉ करिए, बी ई यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। अब बताइए एस और टी कौन से पॉइंट को ड्रॉ करना आसान है, टी वाले को। 4.5 का एक आर काटिए, यहाँ से 6 का आर काटिए, मिल गया, ये बन जाएगा आपका टी। उसके बाद टी से एस चाहिए तो 4.5 का आर किधर, 4.5 का आर किधर, मिला दिए तो ये बन गया आपका एस। ये हो जाएगा 4.5, 4.5, 4.5, 4.5 और ये लास्ट कितना था 6। ये रफ में मैंने ऐसे ही बता दिया है, यहाँ पे सॉल्व किया नहीं है मैंने, रफ में केवल बताया है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। जितने भी लोगों को चैप्टर थ्री अगर अच्छे से क्लियर हो चुका है, बेसिक प्रॉपर्टी क्वाड्रिलेटरल का सबको अच्छे से आता है, तो आप इस चैप्टर को बहुत ईजिली बना सकते हैं। बेसिक यही है कि स्टार्ट आपको एक रफ डायग्राम से करना है, रफ डायग्राम से आपको आइडिया मिल जाएगा कि कहाँ से हम कैसे ड्रॉ करें। स्टार्टिंग करिए बेस से, बेस से उसके बाद क्या करिए, आगे वाले पॉइंट को ड्रॉ करने का कोशिश करिए। मतलब सबसे पहले तो आपको मिसिंग टर्म देखना है। मिसिंग टर्म मतलब जो जो आप वहाँ से निकाल सकते हैं। जैसे पैरेललोग्राम में यहाँ से मैंने क्या किया, सिक्स का सिक्स, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे मैंने पैरेललोग्राम के लिए क्या किया था, यहाँ पे तो आपको थ्री वैल्यू ही दिए थे, तो थ्री वैल्यू से आपका काम चलेगा नहीं, आगे अगर ड्रॉ करना है तो पूरा वैल्यू पता होना चाहिए। तो अगर ये सिक्स है तो इसके सामने वाला भी सिक्स होगा, ये फोर पॉइंट फाइव है तो ये इसके सामने वाला भी फोर पॉइंट फाइव होगा, ठीक है। तो इतना करने के बाद ही आप ड्रॉ कर पाएंगे, ठीक है। इसलिए आपको बेसिक प्रॉपर्टी सबको अच्छे से पता होना चाहिए। तो 4.1 हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग 4.2 को सॉल्व करेंगे, और अगर आप इसको समझ चुके हैं तो आपको आगे भी सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं जाएगा, जहाँ तक मैं जानता हूँ। 4.1, 4.2 को देखिएगा तो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, क्वाड्रिलेटरल ही बनाना है, उसमें भी सारे वैल्यू दिए हुए हैं, ठीक है। सेकंड में भी क्वाड्रिलेटरल ही बनाना है, थर्ड में रोम्बस बनाना है, ठीक है। मतलब 4.1 और 4.2, मतलब मान के चलिए अगर इस वीडियो को आप समझ गए तो 4.1, 4.2 आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप 4.1 और 4.2 पूरा कंप्लीट कर लेंगे, और नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा डायरेक्टली 4.3 का ही बनाऊंगा, ठीक है। 4.2 इसलिए नहीं बनाऊंगा क्योंकि यहाँ पे 4.2 सेम टू सेम 4.1 के जैसा ही है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं 4.2 के लिए वीडियो नहीं बनाने वाला क्योंकि सेम है। आप इसको समझ गए तो आप 4.2 को भी बना सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा 4.3 के लिए, ठीक है। तो आज के लिए केवल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।